इस वीडियो में हम ओमा एक्सपोर्ट्स लिम्टेट कंपनी के आईपियो की कम्प्लीट एनलिसिस करेंगे जिसमें हम कंपनी के प्रोडेक्ट एंड सर्विसिस कंपनी के फणेंशियल आईपियो डिटेल्स और मेरा क्या ओपीनियन इस आईपियो को लेकर इन सब बातों पर चर्चा करेंगे मेरा नाम है शुभान स्चौरस या चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं चलिए सबसे पहले कंपनी के प्रोडेक्ट एंड सर्विसिस के बारे में समझ लेते हैं कि कंपनी किस फील्ड से रिलेटेड है अब देखा जाए तो कंपनी 1988 में बनी थी यानि क फीकाफी पुरानी कंपनी है और देखे जो कंपनी मेजी जो इग्री कल्चलरर क्रेक्ट होते हैं उनको на Trades करने का काम करते हैं आगर अगर करें तो देखे, यह rice हो गया, wheat हो गया, sugar हो गया, spices हो गया, ऐसी बहुत सारी चीज़े जो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके अलावा भी कई सारी चीज़े हैं, जो यह trades and distribute करने का काम करते हैं, यानि कि कहीं न कहीं अगर देखा जाए तो यह exports related company हैं, और देखे, जो agricultural product होते है उनको trades and distribute करने का काम करते हैं, अब देखे, बात करते हैं, competitive strength ही, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, experience management team with proven project management and implementation skills, next है strong presence in agro commodities trading segment, next है यहाँ पर track record of growth and profitability, next है long term relationship with client and repeat business, अब देखे, बात करते हैं, यहाँ पर financial की, और देखे, financial में सबसे पहले यहाँ पर आता है, assets value, अब देखे, asset value अगर 2019 मार्च में आप देखेंगे, तो 10,376 लाग के आसपास रही थी, वहीं अगर बात करें, मार्च 2020 की, तो यह बढ़कर 21,869 लाग के आसपास होती भी नज़राई, लेकिन 2021 मार्च में बात करें, तो थोड़ी सी कमी ज़रूर नज़राई थी, जो क 19,869 लाग के करीब ही थी, लेकिन अगर सेप्टेंबर 2021 तक की बात करें, यानि कि पूरा financial year है, उसमें पहले 6 महीने की बात करें, तो 32,488 लाग के आसपास company की asset value होती भी नज़राई, यानि कि जबरदस उचाल यहाँ पर देखने को मिला है, और देखे, पूरा जो financial year खतम होते होते मुझे लगता है, यह काफी उचा तक पहुंसता हुआ नज़राईगा, अब दिके बात करते हैं, यहाँ पर revenue की, revenue 2019 मार्च में आप देखेंगे 32,937 लाग के आसपास इनका revenue रहा, वही 31 मार्च 2020 को अगर बात करें, तो 81,030 लाग के आसपास revenue होता हुआ नज़र है, यानि कि पिछले साल के तुला में थोड़ा सा यहाँ पर कमी देखने को मिली, वही 30 सेप्टमबर 2021 की बात करें, तो यहाँ पर revenue अभी तक पहले 6 महीने में 52,394 लाग के आसपास होता हुआ नज़राया, यानि कि अगर हम देखें हैं तो देखें यह 6 महीने का है, और अ एक लाग से भी जादा, एक लाग लाग से भी जादा यहाँ पर बहुत जा रहा है, तियानि कि revenue भी यहाँ पर काफी बढ़िया तरीके से ग्रो करता हुआ नज़राया है, अब देखें यहाँ पर profit की और profit किसी company के लिए बहुत ही जादा important है, और 2019 मार्च में अगर देखे करें, तो 1218 लाग के आसपास company का profit रहा था, और अगर September 2021 की बात करें, यानि इस financial year के पहले 6 महीने की बात करें, तो 897 लाग के आसपास company का profit 6 महीने में ही, मतलब पहले 6 महीने में ही होता हुआ नज़रा रहा है, यानि इसको डबल करेंगे, तो यह पिछले साल से काफी टेल की, तो जैसे कि आपको पता है, 28 मार्च से IPO उपन होने जा रहा है, एपलाई करने के लिए, और 30 मार्च इसकी last date होने वाली है, बुग बिल टिशू होने वाला है, 10 रुपए प्रतीकुटी शेर इसका face value रखा गया है, और 65 से 68 रुपए इसका price value रखा गया, यानि 68 र बात करें, तो पूरा का पूरा issue यहाँ पर जो है fresh issue के जरीए लाए जा रहा है, यह अच्छी बात है, यानि पूरा पैसा यहाँ पर company में ही खर्चोगा, company के development में ही खर्चोगा, और यह जो issue है, मातर साथ करोड का यह issue है, और यहाँ पर retail category के हिस्से की बात करें, तो 35 पर आपको एलॉर्टमेंट मिलने की जो probability होगी, वो काफी कम होगी, लेकिन फिलहाँ यहाँ पर 35 परसंट का ही 60 करोड में से retail category के लिए reservation रखा गया है, अब दिखिए बात करते हैं, यहाँ पर object of the issue की, यानि की company अपना IPO क्यों लेकर आ रही है, company को क्यों पैसों की ज़रत है, पहला यहाँ पर बताया है, argumentation of working capital requirement के लिए इनको पैसा चाहिए, और दूसरा बताया है, इन्होंने general corporate purpose के लिए, तो यह दोनों ही कारणों के लिए company अपना IPO लेकर आ रही है, अब दिखिए बात करते हैं, यहाँ पर time table की, तो time table आप देख सकते हैं, यह IPO जैसे की आपको पता है, 28 मार्च से उपन होने जा रहा है, 30 मार्च को इसकी last date होगी, अपलाई करने की, अलॉट्मेंट की बात करें, तो 4 अपरेल को इसका अलॉट्मेंट आएगा, refund की बात करें, तो यह IPO पांच तारीक को, यह पांच अपरेल को, अगर IPO आपको अलॉट नहीं होता है, त यह पूरा time table है, lot size की बात करें, तो minimum आप एक lot apply कर सकते हैं, retail category में, 220 shares रहेंगे उसमें, और 14,960 रुपया आपको उसके लिए खर्च करने पड़ेंगे, वही maximum lot की बात करें, तो 13 lot यहाँ पर आप apply कर सकते हैं, और 2860 shares उसमें आपको मिलेंगे, और 1,94,480 रुपया आपक तो मैं यही बोलूँगा कि multiple demand account से आपको apply करना चाहिए, और एक एक lot apply करना चाहिए, क्योंकि ज्यादा lot apply करने से कोई मतलब नहीं होगा, तो हर demand account से आपको एक lot करना चाहिए, और अगर आपके पास एक ही demand account है, तो description में दिवी link से आप demand account open कर सकते हैं, वहाँ पर आपको free demand account मिल जाएगा, और वहाँ पर कोई भी charges आपसे नहीं लिया जाएगा, तो आप multiple demand account खोल कर, उन multiple demand account से IPO में apply करके, allotment की संभावनाओं को बढ़ा सकते हैं, next यहाँ पर मैं आपको बता हूँ, discussion, तो देखें मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर सारी detail मैंने आपको बता दि ना के बराबर है, लेकिन इस IPO के अगर financial देखे जाएं, इस company के financial देखे जाएं, तो काफी बढ़िया है, और कहीं न कहीं agriculture से related यह company है, तो मुझे ऐसा लगता है, कि यह IPO की जिस तरीके से financial है, यहाँ पर भले ही, देखें, short term में आपको कम listing मिले, लेकिन long term में यह IPO काफी ब करते हैं, वो शुरू में तो आपको बहुत ही कम listing देते हैं, कई 10-20% का, लेकिन जब market में list हो जाते हैं, तो उनमें बढ़िया rally देखने को मिलती है, और वो अपने issue price से कई गुना होते हुए नजराते हैं, तो मुझे उसी तरीके का यह IPO लग रहा है, मुझे लग रहा है क कि इसमें आपको apply जरूर करना चाहिए, retail निवेशकों को भी इसमें apply करना चाहिए, मुस्किल है, allotment मिलना भी मुस्किल है, लेकिन फिर भी अपनी किश्मत को जरूर आजबाना चाहिए, multiple demand account से apply करना चाहिए, देखें, यहाँ पर भले ही मैं फिर से आपको बता दू, listing in लेकिन आपको भले ही कम मिले, लेकिन यहाँ पर long term के लिए अगर आप रहते हैं, तो मुझे लगता है, काफी बढ़िया मुनाफ़ा होने की इस IPO में संभावना हो सकती है, अब देखें, listing in कितना होगा, premium अभी market में देखें, आया नहीं है, premium के हिसाब से अगर आएगा, ज 10-20% का listing आप चाहते हैं, तो मुझे लगता है कि आपके लिए भी IPO सही रहेगा, लेकिन overall में कहूं, तो long term के लिए यह IPO काफी बहतरीन साबित हो सकता है, तो यह update है, बांकी जो update है, premium update है, जो भी update आती है, सबसे पहले आपको इसी channel पर provide करते रहेंगे, और अगर आप अप इस channel पर नए है, तो subscribe जरूर करने हैं, और देखिए अगर आप इस IPO में apply करते हैं, तो अपने financial expert से आपको जरूर पूछना है, क्योंकि यहाँ पर जो भी चीज़े में आपको बताता हूं, केवल और केवल अपने analysis के अनुसार बताता हूं, कुछ भी आप इसमें करते हैं, profit laws होता है, तो उसके जिम्मबार आप खोदी होंगे, I think video पसंद आया होगा, video पसंद आया है, तो like, share जरूर करें, channel पर नहीं है, तो subscribe जरूर करें, तहन्यवाद,